आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट विडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें अभी दातु को द्रव अमोनिया में गोल लाएं है तो कई शारे रंग, विभिन रंग, जो विज्यान है विभिन रंग का हो रहा है और यह अया इस प्रकार परिवरतन के कास पहार्म हो रहे है? अमने यह बताना थे तो मीद मनी मनेको दपन सिल प्लेशन दातु ठीक है चार धातू ठीक और ये M लिया और साथ में हमने द्रव अमोनिया लिया और कितने मों लिया X प्लस Y ठीक है ये अमोनिया कुछ इस तरह से लिया ठीक है ये हमारा क्या हो द्रव अमोनिया ठीक है तो जब दरब अमोनियम घोलागे तब क्या यहां बनता है तब यहां पर जो बनता है वो बनता है M NH3 का होल यहां X ठीक है और यहां पर प्लस आ जाता है ठीक यह इसका नाम क्या हुआ अमोनियेटेड अमोनियेटेड धातू आयन ठीक है अब साथ में क्या बनेगा यहां पर साथ में अमोनियेटेड अमोनियेटेड इलेक्ट्रोण ठीक है अमोनियेटेड इलेक्ट्रोण ठीक है अमोनियेटेड इलेक्ट्रोण ठीक तो यहां पर क्या कहा रहा था जब छार धातु को देंको द्रवा अमॉनियम घुला थो हमें यह दो चीज बनया Hammondiated धातु है ना अर अमbnонuated electron विभीन रंग का हो जाता है देखें अ अगर इस ammoniated electron पर ठीक है अगर इस ammoniated electron पर क्या पड़ता है लाल प्रकास पड़ता है कैसा लाल प्रकास यानि कि red light पड़ती है ठीक है तो ये जो ammoniated है ammoniated electron है ये किस तरह से दिखेगा हमें अगर ammoniated red light पड़ रही है तो ये ammoniated electron के कारण क्या होता हमें क्या दिखता है जो लाल रैट जैसे पढ़ती है तो हमें ये नीले रंका दिखता है किस रंका नीले रंका ठीक है और अगर जो हमारा विलेन है ठीक है और विलेन की सांदरता 3M से ज़्यादा हो जाए ठीक है तब वो copper copper पर bronze में दिखने लगता है ठीक है तो क्या हो रहा है देखिए जब छार दातु का अमोनियम घोला जा रहा है तो विबीन रंक किस के कारण दिखा रहा है इस अमोनियेटेड एलेक्ट्रॉन के कारण तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा जब लाइट पढ़ रहे हैं, लाल प्रकास पढ़ रहा है, अंदर तब अढ़ार है, फिर वो रंग परिवर्तित कर ले रहा है, ओके, थाइंक यू